हलो फ्रेंज, गार्डन शॉट्स भाई ईला शर्मा मैं आज की टिप में आपको बता रही हूँ, यह अडेनियम की फली है, सीड पॉट जिसको कहते हैं, इस तरह से खुलने लग जया है, इसके माने अब सीड इसमें तयार हो गए है, अगर आप इसको इस तरह से छोड़ दें बांध दीजे, तो यह बंधा रहेगा इसमें और इसके सीड आपके इसके अंदर फिर सेक्योर रहेंगे, उडेंगे नहीं, और इसी में अच्छी तरह से पक जाएंगे, खुला मत छोड़ियेगा, दोनो जो आपके पॉट्स हैं, उनको आप एक संगी इस तरह से टाई कर दीजे, लाइक दिस, सिंपल नो, सेव और इडेटिम सीज और दस दिन के अंदर अंदर फिर इनको तोड़ के आप लगा लीजेगा अच्छी सी पोरस स्वाइल मिक्स में, थैंक्यू फ्रेंज,